आरोग्य में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटिया। आप सभी को मेरा तहे दिल से नमस्कार। और आज भी हमारे साथ स्टूडियो में आने वाले हैं हरिद्वार कनखल के जाने माने वैद्य दीपक कुमार जी। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में।
नमस्कार
वैद्य जी, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम अपने दर्शकों को सच से रूबरू करवाएं और जिसकी वजह से हम आपके पेशेंट्स के पास जाते हैं और उनके एक्सपीरियंसेस हम जानते हैं, उनको कैमरा में कैप्चर करते हैं। तो वैसे ही आपके एक पेशेंट है जिन्होंने अपना अनुभव हमारे साथ साझा किया है, देखते हैं कौन है।
जी।
मेरा नाम दीपक गुप्ता है, ऋषिकेश गंगानगर से मैं रहने वाला हूँ। मुझे एक्चुअली में Psoriasis था last ten to fifteen years से, बहुत परेशान था। ऋषिकेश में ही हमारे एक जानकार थे अशोक अश्क जी, उनके थ्रू मैं वैद्य जी के संपर्क में आया। वैद्य जी ने अचानक ही मेरे से मेरी बीमारी पूछ ली, तो मैंने उनको बताया कि मुझे Psoriasis है last ten to fifteen years से। कई जगह मैंने इलाज कराया बट कुछ भी आराम नहीं मिला। वैद्य जी ने मुझे दवाई दी और लिटरली मैंने उसको एक प्रॉपर सिस्टम से भी नहीं लिया, बट उसके बावजूद आज Psoriasis से बिल्कुल फ्री हूँ। कान मेरे बहुत ज़्यादा कान में रहता था, सिर में रहता था, वो सब कम्प्लीटली फ्री हो गया हूँ और ये सब वैद्य जी की ही वजह से हुआ है। इसके लिए वैद्य जी का मैं बड़ा धन्यवाद देता हूँ और दिल से आभार करता हूँ कि औरों के लिए भी वैद्य जी इसी तरह दवाई देते रहें।
तो वैद्य जी, दीपक जी ने अपना अनुभव बताया जो ऋषिकेश से हैं। पंद्रह से बीस साल एक बहुत लंबा वक्त होता है, इन्होंने सिरोसिस को झेला, <laughs> यानी कि बहुत अजीब बीमारी है सिरोसिस, और पंद्रह से बीस साल बाद इन्हें कहीं लगा कि अब ये स्वस्थ हो रहे हैं और अपने आप को महसूस भी कर रहे हैं। तो किस तरह से आपके पास आए, क्या कंडीशन थी और क्या ट्रीटमेंट आपने इनको दिया?
ऋचा जी, बॉडी के सेल सबके बनते हैं, मरते हैं, बनते हैं, मरते हैं। कई बार बनने थोड़े ज़्यादा हो जाएं, मरने कम हो जाए, तब इस प्रकार की समस्या बनती है। इसको ayurveda में कहते हैं मंडल कुष्ठ। ये कुष्ठ तो नहीं है लेकिन कुष्ठ की तरह बहुत दुष्ट है और मेरे पास इसके बहुत पेशेंट हैं। मॉडर्न साइंस में इसका बहुत रिलायबल सॉल्यूशन नहीं है और इसमें खुजली बहुत ज़्यादा आती है और कई बार क्रैक्स तक पड़ जाते हैं, खून तक निकलने लगता है और इसमें ayurveda बहुत अच्छा कार्य करता है। सबसे पहले हमें कोष्ठ शुद्धि करनी चाहिए। कोष्ठ शुद्धि के लिए प्रवाही चूर्ण रात्रि में प्रतिदिन एक चम्मच सेवन मैंने इनको कराया और साथ में रक्त विकार नाशक, कैसी भी स्किन डिजीज हो, खाज खुजली हो या पाइल्स के मस्से हो, झाइयाँ हो, सब में यह रक्त विकार ओसवा, चोपचीनी, मजीठ और महामंजिष्ठ आदि क्वाथ घनसत्व से बनती है। मैंने इनको दो दो गोली इसकी। और ayurveda की एक बहुत अच्छी दवा है पंचतिक्त घृत गुग्गुल।
इसमें अधिकतर फार्मेसियाँ घृत नहीं डालती, क्योंकि घृत डालने के बाद इसकी टैबलेट नहीं बनती, तो हम इसको कहते हैं घृत आप ऊपर से ले लें। तो दो गोली रक्त विकार नाशक, दो गोली पंचतिक्त घृत गुग्गल और दो गोली नीम घन वटी, इन तीनों की दो दो गोली प्रतिदिन सुबह शाम दिन में दो बार सेवन कराई। और साथ में नीमबादी चूर्ण सौ ग्राम, दस ग्राम रस माणिक्य और बीस ग्राम कामदूधा रस मिलाकर छोटे वाली एक एक चम्मच दिन में दो बार पानी के साथ इनको सेवन कराई। महामरीच्यादि तेल, इससे इनकी मालिश के लिए मैंने इनको कहा, इन्होंने मालिश करी, कोष्ठ शुद्धि हुई, इनको इस बीमारी से निजात धीरे धीरे मिलने लगी और भगवान ने इनको बहुत आशीर्वाद देते हुए स्वस्थ लाभ प्रदान कराया। आपने देखा कि ये काफ़ी हद तक स्वस्थ है।